हमारे तूर्व प्रधान मंत्री अटल जी का एक सपना था कि देश भर की नदियों को आपस में जोड कर ब्राउट और इरिगेशन की समस्या से निजात के लिए उसके लिए दो हजार दो में योजना बनाई वर्किंग ग्रूप कॉंस्टिटूट भी किया गया फस्ट फेस मे सदन रीजन के जितने नदियां उनको जोडना था सेकेंड फेस में नॉर्थ के नदियों को जोडने का बात हुई लेकिन अटल जी का सरकार जाते ही यह सारा काम बंद हो गया था लेकिन 2014 में नरेंदर मोधी जी देश के प्रधान मंत्री बनते ही अटल जी का जितना भी इनकंप्लीट काम था उसको उन्होंने कदम उसको उठाया और सेप्तमबर 2014 में केंदर सरकार द्वारा देश भर की नदियों को जोडने के लिए स्पेशल कमिटी कॉंस्टिट किया गया और एप्रल 2015 में एक इंडिपेंडेंट वर्किंग ग्रूप कॉंस्टिट किया गया पूरा करने को लेकर कुछ ताई किया गया है तिया मानिये सबाप मानिये लोग सबादेख्ष जी अला कि मूल प्रशन जो है वो बांधों में पानी के स्थर को लेकर के रिजर्वाइस को लेकर के था लेकिन मानिये सदस्या ने जो प्रशन किया है उनिश्चिती अत्यन्त म इसलिए मैं सदन की जानकारी के लिए निवेदन करना चाहता हूँ जैसा मानिय सदस्या ने कहा है कि स्वरगी अठल जी क्या सपना था कि देश में सर्प्लस बेसिन से डैफिसित बेसिन पर पानी ट्रांसफर करके देश की जो एक वार्शिक समस्या है चनौती देश के सामने ह लगबग देश के सोला सतरा प्रतिशत हिस्से में हर साल अकाल पड़ता लगबग इतने ही इस्से में हर साल बाड़ की असी स्थिति बनती है तो एक संतुलन और साम्य जो है वो देश में लाया जा सकता है और जैसा मानिय सदस्या ने कहा सब आटल जी की सरकार जाने के इसे डेफिसित बेसिन में पानी ट्रांसफर किया जा सकता है उन सब की पी फार्स बनी उनमें से पंदरा से ज़्यादा लिंक्स के लिए डी पियार बनाएगी और डी पियार बनने के बाद में हमने राज्यों के साथ में उनको शेयर किया क्योंकि हम सब जानते हैं कि भारत में सम्विधान प्रदक्त व्यवस्ता के अनुरूप जल राज्य का विशे है इसलिए राज्यों को पहले उस पर सहमती बनाने के बाद में ही उस पर आगे बढ़ा जा सकता है पाँच ऐसे प्रियोर्टी लिंक डिसाइड किये गए थे और उन पाँच प्रियोर्टी लिंक्स शिवराज सिंग्जी ने दोनों राज्यों के बीच में एक ऐसे चेत्र जिस शेत्र में पानी की सरवादिक कमी इस देश में ऐसा माना जाता था उस बुंदेल खंड के साट लाख लोगों के पेजल और दो लाख से ज़्यादा हेक्टेर जमीन सिंचित हो सके दृष्टी को उनसे दोनों राज्यों के बीच में मानिय प्रधान मंत्र जी की उपस्तिति में एक समझाता ट्राइपार्टाइट अगरिमेंट किया और उस 45000 करोडर रुपय की परियोजना को मंजूरी मिली मानिय प्रधान मंत्र जी ने उस कृत्र की आवश्षक्ता को मैसूस करते वे उसके लिए 90% grant भारत सरकार की तरफ से मिले, इसे सुनिश्चित किया है, और उस दिशा में हमें stage 1, stage 2 की clearances सब बिल चुकी है, tender की प्रक्रिया धीन है, और निश्चिती हम उस पर आगे बढ़ेंगे, इसी तरह से राजस्तान और मद्धी प्रदेश के बीच में एक priority link की करने के लिए मानिये प्रधान मिंती जी के नेतरतों में वर्तमान सरकार प्रतिबत दे, हम इस दिशा में काम करें। नीती आयो की रिपोर्ट 2018 में कहा गया कि 2030 तक भारत में वाटर की डिमांड जो है सप्ले से दो गुना अधिक हो जाएगी। रेइन वाटर कंसर्वेशन और हार्वेस्टिंग के लिए सेंट्रल गार्मेंट द्वारा कई स्कीम्स चलाए गए हैं। स्टेट्आ सिप्जट्ट और लोगल लेवल पर प्रॉपर कोर्डिनेशन ना होने के कारण स्कीम्स का प्रॉपर इंप्लिमेंटेशन नहीं हो पा रहा है कि ऎम देश के वाटर के दिमान और सप्ले का यूझार कोस। alarming gap है इसको लेकर rain water conservation और harvesting के लिए आज अवशक्ता है focused educational interventions की लोगों को educate करने की जन भागीदारी बढ़ाने को लेकर government द्वारा क्या specific steps उठाए जा रहे हैं मनिया अदेक्स महद निश्चीत रूप से मनिया सदस्या की चिंता की देश की बढ़ती भी पानी की आवशक्ताओं के आपूरती के लिए और एक ऐसे कटिन दोर में जब पूरी दुनिया climate change के दोर से गुजर रही है उस समय में जब हमारी चुनाती और भी बढ़ी है और चुनातियों के बढ़ने के अनेक कारणों में हमारी बढ़तीवी आबादी, बढ़ता हुआ शेहरी करन, बढ़ता हुआ अद्योगी करन और इसके साथ साथ में पूरी दुनिया का अगर मांचेत्र आर्थिक प्रगती का देखा जाए तो दुनिया की आर्थिक प्रगती में जिन देशों ने प्रगती की है उसकी बढ़तीवी एकॉनमी का ग्राफ उसकी बढ़तीवी बिजली की आवश्यक्ता का ग्राफ और बढ़ते वे पानी की आविशक्ता का ग्राफ लगबग एपसलूटली आइडेंटिकल होता है ऐसे में जब माने प्रधान मंती जी के नेतरत में हमारा देश दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती वे अर्थवेवस्ता है और हम तीन से पांच डालर बिलियन डालर की अर्थवेवस्ता की तरफ बढ़ रहें निश्चित रूप से हमारी पानी की मांग और बढ़ने वाली है लेकिन माने प्रधान मंती जी के नेतरतों में एक तरफ जहां हमारे भूगर्ब के जल की जो जिस पर हमारी सबसे ज्यादा निर्भरता थी और उसके अत्यदिक दोहन के कारण से निरंतर भूगर्ब का जल दबाव में था हमारे बुगर्ब के जलस रोग सुखते जा रहे थे ऐसी परिस्तिति में पिछले दस साल में जिस तरह से मानिय प्रदान मंतिजी ने आगे बढ़ कर इसे लीड किया और उसके चलते वे विबिन ने योजना हैं ली गई राज्य सरकारों में चेतना का गाप हुआ मानिय प्रदान मंतिजी ने पंचायतों के इस तरपक चुनेवे जन प्रतिनी दियों को पत्र लेखा विबिन ने इंटर्वेंशन्स लिए गए अटल भूजल योजना के माध्यम से पहली बार देश में डिमांड साइड को एड्रेस करने के लिए काम हुआ और अमरत सरोवर के माध्यम से देश भर में ऐसे तालाबों को बनाने की योजना पर काम किया गया इन सब के चलते वे एक जल चेतना का व्याप देश में हुआ है और उसके चलते देश में जल संरक्षन को लेकर के जो गतिवीदियां हुई वरसात के जल और वर्षा जल के भुगर्ब में पुनरजर बरन को लेकर के जो गतिवीदियां हुई उसके जलते वे मैं आज सदन को प्रसनिता के साथ में सूचित करना चाहता हूँ कि देश में भुगरब के जल का जो गिरता हुआ ट्रेंड का पिसले चार साल से लगा था और वो ट्रेंड ने के वल ठेड़ा है आपी तो वापस रीचार्ज होने की दिशा में बढ़ा है आज जो ओर एक्स्प्लोइटेड ब्लॉक थे या क्रिटिकली एक्स्प्लोइटेड लोग थे या सिवाइट फॉटेड ब्लॉक थे उन सब ने पॉजिटिव ग्रोथ हुई है जो गिरने वाले ब्लॉक्स की सं्या में सुधरने वाले ब्लॉक्स की संख्या बढ़ी है तेकि निश्चित रूप से हम विविनिट इंटर्वेंशन के का है के माध्यम से पानी का उपयोग हम संचित पानी का विवेक पूर्ण उपयोग करें और एक एक बुंद पानी से अधिक्तम लाब ले सकें इस दृष्टिकोन से जो मानने प्रदान मेंतिजी के नेतरतों में योजनाय बनाए गई है हमने जिस तरह से माइक्रो इरिगेशन को एक्सपैंड करने के उपर काम किया है जो उपलब्द पानी है उस उपलब्द पानी का अधिक्तम उपयोग हम कैसे कर सकें क्योंकि पानी एक सीमित संसाधन है उस सीमित संसाधन की सीमित्ता को देखते वे उपलब्द पानी का अधिक्तम उपयोग कर ह हम किस तरह से अपने देश में जो है सपानी के को निर्बाद आपूरती कर पाएं इस दर्शी कोन से बारत सरकार, सततच चिंतन वनन करते में काम कर रहे हैं। इसमें मेरा भी मानना है कि सभी मानने सदश्यों को इस गंभीर चिंता पर एक गंभीर प्रयास अपने-पने संसिदी शित्र में करने चीए हां एक में उसके बाध और हमें प्रियास करना चाहिए हम किस तरीके से शर्पेस water को रोक कर और तालाब बना सकें तालाबों को गहरा कर सकें इसमें अपना जो सांसत कोश नीदी है उसका भी उप्योग होना चाहिए और जन सयोग से भी करना चाहिए ताकि हम पानी की जो चिंतित होने के लिए उसकी लेकर हैं सुधी बंदोपाई जी मान अरेगा भी है उसमें सबी है संसादन को कि पिचतर तालाबों का अभियान चला था अमरत महुस्तों में कई मानने सांसुदों ने अच्छे काम कियें ऐसे करना ची अच्छे काम कियें